हलो फ्रेंट्स आज हम एविडेंस एक्ट में सेक्शन 27 को समझने का प्रयास करें यह हमारा एविडेंस एक्ट का 20 मा लेक्चर इसने पहले हमने पढ़ा था कि सेक्शन 24, 25, 26 में कनफेशन कव रेलिवेंट नहीं है में रूप से यहां पर दो चीज़ें हैं एक पुलिस का स्टडी के दौरान कोई इंफॉर्मेशन या कनफेशन रेलिवेंट हो सकता है तो में रूप सेक्शन 26 में भी हमने पढ़ा और 27 में हम एक पार पढ़ेंगे दूसरी चीज दूसरी कोशन यह भी होता है कि संस्वीक्रती की सुसंगत्ता संबंदी प्राब्ध्रान का बढ़न करो तो इसमें सेक्शन 26 आएगा 27, 28, 29 और 30 तो पहले वाले संस्वीक्रती तो हम सुरू करते हैं देखिए तो यहाँ पर सेक्शन 27 की जो हेडिंगा वो यह कह रही है कि हाव मच आफ इंफॉर्मेशन रिसीप रॉंद एक्यूस में भी प्रूप मतलब एक्यूस्ड से हमने कोई इंफॉर्मेशन प्राप्त की बहुत सारी तो उसमें से कितनी साबित क कर सकते हैं कि उस जदी पुलिस कस्टडी में कुछ बोलता है तो कितनी करोगे सेक्शन 27 में एक तो चीज हम यह पढ़ेंगे दूसरी पुलिस कस्टडी के दोरान रहते हुए भी उसकी स्टेटमेंट को इंफॉर्मेशन को सुसंगत माना जा रहा है तो ऐसी कौन सी शर्त है वह सुसंगत माना जा रहा है दूसरी चीज hairs फढ़ेंगे हैं कि संसिक्रति स्टेट को सुसंगत माल रहे हैं तो क्यों वान रहे 123 का 25 54 정확 च्था उसके अपवाज भी हो गया तो सेक्षम सथाइस इस एक्सप्षिन एक्सप्षन ऑसेट्टिफ़ू सेट्टिफ़ूर। और इट वाज हेल और यह किस मामले में बताई गया है इस्टेट अफ यूपी वेन शॉट में लिखाए वहां पर यह बात थी कि जब हम किसी एक्यूस से कनफेशन जो कर रहा था इसलिए सुसंगत नहीं था क्योंकि हो सकता है उसके खिलाफ थर्ड डिगरी का प्रियों किया गई हो उसके खिलाफ इंसा होई हो इसलिए एक जो स्टेंटमाइंट है अर्थाथ कनफेशन वह फॉल्स हो सकता है है मैं इसलिए वहां पर उसके कथन को हम सुसंगत नहीं मान रहे थे उसके व्रूस साबित नहीं कर पा रहे थे पर 27 मैंसे कौन से चीज़ जुड़ गई है कि हम उसके कथन को सुसंगत मानते हैं तो में रूप से सेक्षन 27 के लागू होने के लिए कौन-कौन सी शर्त है उनको हम पढ़ते हैं तो पहली चीज़ मैंने सेक्षन 27 की हैडिंग लिग दिया है उसका मैंने कॉशन दिकाया कि पुलिस का सट्री पुलिस का सट्री के तौरान कंफेशन और इंफॉर्मेशन में भी रेलिवेट हो सकती है तो वह चीज़ आमने पड़ी कौन-कौन से सेक्षन 26 में 27 पर रेलिवेंट हो सकती है और फिर इसका जनरर रूल क्या है सेक्षन 24-26 का हम जानते हैं मैंने आपको इलसे सेथेशन 27 की हम क्या पर रहे हैं कंडिशन सथा सब्साइब हो गरीकाई है जुए इंफर्मेशन सब्ताइस की लाग दिया इनफर्मेशन 4-25ि लाग वीईह कर्यों सब्सकर रहे हों नमबर दो वो अभियुक तो पुलिस का स्टडी में भी होना चाहिए दूसरी हो गई अही शुद भी अंडर राको इसको सब्सक्राइब नमर तीन बहुत इंपोर्टेंट यानि कि फैक्ट डिसकवर्ड फ्रॉम इन्फॉर्मेशन ने कोई इसने इन्फॉर्मेशन दी और उस इन्फॉर्मेशन के आधार पर यदि पुलिस ऑफीसर में कोई फैक्ट गटना इस तरह से उस प्लेस से यदि कुछ डिसकवर कर लिए जाते हैं कोच खोज कर लिए जाती है वहान से रौ कर लिजाती है तो वही केवल केवल और यहीं इसके भुरुस का सब्स कर सकते हैं तो थार्द बहुत इंपॉर्ड धियान दीजिएगा उन्होंने कहा कि फैक्ट डिसका व्रॉम इन्फॉर्मेशन इन अग्युक्ट की इतला के पश्यद वहां से fact discover हुए हूँ may be proved तो वो fact उसके बुर्द साबित किये जा सकते हैं not other और कोई नहीं साबित किये जा सकते हैं example से हम बताएंगे भी चौती चीज़ जो fact discover किये हूँ वो उस offense एक crime से relate होनी चाहिए तो fact discover should relate to offense example से समझते हैं suppose को एक व्यक्ती ने कहा कि मैंने ही सुख देवी को मारा है और वो गड़ासा या फिर वो चाकू मैंने तालाब में फैक दिया है या फिर कोई व्यक्ती बोलता है कि मैंने ही मोहनु को मारा है और वो चाकू मैंने पेड़ के पेड़ के नीचे गड़्डा फोलके छुपादी है या फिर मैंने ही उसकी हत्या की है और वो पिस्टल मैंने छट पर छुपा दी है या तालाब में फैक दिया है तो इन सारह जो मैंने इन फूर्मेशन जो अब ने बोली और था जो मैंने बोली उसके दो पार्ट है पहला तो से बोला कि मैं नहीं सुखदेवी को मारा है या मैं नहीं मोहनी को मारा है मैं नहीं B.P. हत्या की है ये और दूसरी वह मारने वाला हत्यार वो डेंडा वो कपड़े वो डेड़ बोडी वो फैफ्ट वो चीजे उस जगे पर छुपा दी है तो जो दूसरा वाला स्टेटमेंट बोला कि वो पिस्टल मैंने छट पर छुपा दी है तो यदि पुलिस ओफिसर वहां जाते हैं और वो पिस्टल वो या उस गड़ासे को प्राप्त कर लेते हैं तो वो वाला जो सेकंड वाला पार्ट है वो उसके पुर्द साबित किया जा सकता है और जो पहला वाला था कि मैंने ही सुखदेवी को मारा है वो नहीं साबित किया जा सकता या फिर कि मैंने वहां से एक पोर बंदर से या फिर किसी विशे स्थान से चार केमिकल के ड्रम चोरी किये हैं और वो मैंने एक विशे स्थान पर चुपा दिये हैं तो विशे स्थान से चुपा दिये हैं वो तो relevant है यदि मिल जाते हैं वो तो साबित किया जा सकता है कि मैंने ही चोरी कि इन चार chemical drum की ये नहीं सावित की जा सकती है न दो पार्ट में आप धान रहेंगे तो कितनी सावित की जा सकती है section 27 की heading क्या थी कि अव्युक्त की दी गई इतला में से कितनी सावित की जाती है तो इसका answer ये हुआ कि उतनी दी जा सकती है जितनी उस इतला के परणाम शरूप उस घटना इस तल से या उस स्थान से police officer द्वारा discover कर ली जाती है उसके इलाबा कुछ नहीं चाहें वो इतला confession की category में आती हो या नहीं आती हो ठीक है न तो यह चार element मैंने बताए आपको बहुत important है उसके पश्याथ हम case को पढ़ते हैं इस बहुत important है आपको चाहरी लिखें चालों बहुत important नमबर वन इस चेट आफ यूपी वर्स देमानुपाद्या में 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 रूप से दो चीज़ा बताई थी मैंना सबके आपको बता दी है cases के example तो मैं यह बता रहा हूं क्या हेल किया गया इस चेट आफ यूपी वर्स द सौदय का अतिकर्मण नहीं करता है ना विवेदगारी नहीं है दूसरी चीज़ें बताई थी दो पॉइंट तूसरा के स्टेट आफ यूपी वर्सेस कासी काथी कालू के मामले में इस मामले में नियाले ने कहा कि सेक्शन 27 सेक्शन 23 का सम्मिधान के अनुच्छत 20 के 3 का अ पॉइंट नहीं करता यह दोनों के इस बहुत बहुत जाला इंपोर्टन सबसे इंपोर्टन उसके बाद नेक्स केस है पुलिकोरी कोट्या वर्सेस एंपरल यह भी सेक्शन 27 से रेलिटिड है और मुहमत इनाय तुला वर्सेट यह ड्रम वाला है केमिकल के ड्रम वाला तो तो हमारा में लूप से सेक्शन 27 में चार केस हो गए आपके चार कंडीशन हो गई और सेक्शन 27 की हैडिंग थी कि इस धी गई इतना में कितनी हम उसके वरुष साबिद कर सकते हैं यह मैंने आपको बता दिया कॉंसेप्ट क्या था सेक्शन 24-26 का क्योंकि वहां पर इसलिए नहीं भी उसके पर साबिद की जा रही थी क्योंकि वह गलत थी सेक्शन 27 में इसलिए साबिद कर सकते हैं या कर पा रहे हैं कि उसके वरुष क्योंकि यह वहां से फैक्ट डिसकवर हो गए इसलिए गलत होने की संभावना फॉल्स होने की संभावना यहां पर कम है और पुस आ चुका है तो इसलिके से सेक्शन 27 हमारा कम्प्लीट हो गया थैंक्ट